तो एक वाट्सप गाइज कैसे आप सबी लोग सो आज की वीडियो बहुत ही जदा आप पर इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि एक बहुत ही जदा कमाल की थीम है जिसके बारे में आज की इस वीडियो माँ बात करेंगे और बताऊंगा आप लोग कैसे आपर इसको सेट क होने वाली है और उस से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक भी हमार्च नेल को सब्सक्राइब निक है तो सब्सक्राइब करे लेना और बेलाईकन का वैव्श चार्ट करते हैं सो गाई सबसे पहले आप लोग डेख सकते हो आइकन पए का है वो आपको कुछ इस तरीके क देखने को मिलते हैं, simple आपको जो icon peg है वो यहां पर देखने को मिलते हैं, वही अगर हम बात करें notification share की, so notification bar वार है, उसके अंदर आपको कुछ इस तरीके के जो option है, वो यहां पर देखने को मिल जाएंगे, white and black look, बहुत ज़दा यहां पर कमाल का लगता है और सारे वीजेट्स हैं वो यहां पर अच्छी तरीके से वर्क करते हैं smoothly और जो notification बार है वो आपको कुछ इस तरीके का यहां पर देखने को मिलता है और अगर हम बात करें log screen के बारे में तो log screen कुछ आपको इस तरीके की यहां पर देखने को मिलती है जो कि यहां पर बहुत ही कमाल का लगता है क्योंकि आपको ज़्यादा यहां पर वीजेट है वो यहां पर देखने को नहीं मिलते है वह यह अगर हम बात करें सेटिंग पेज की सेटिंग पेज आपको completely यहां पर डिफरेंट देखने को मिलता है और MIUI वर्जन की बात करें तो आपको Android का जो logo है वो भी यहां पर देखने को मिल जाएगा सो easily आप लोग इसको यहां पर set कर सकते हो सो यहां पर आप लोग कैसे इस theme को install कर सकते हो अपने सबी device के अंदर सो इसके बारे में हम बात कर लेते हैं सबसे बहुत आपको theme application के अंदर जाने के बाद में आपको profile के अंदर जाने है और यहां पर आपको कुछ इस तरीके के option देखने को मिलते है theme के अंदर जाने के बाद में आपको यह जो theme है वो यहाँ पर install कर लेनी इसका name है A plus 12 है V dash 12 है इसको यहाँ पर enable कर लेना है तो आपको यह देखने को मिल जाएगा और जो boot animation है वो मैं आपको दिखाना भूल गया है तो मैं अभी आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ जब phone off होगा तो आपको कुछ इस तरीके का animation देखने को मिलेगा वही अगर हम बात करें phone on होने की सबसे पहले आपको Poco की branding है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगी और उसके बाद में Google Pixel वाली जो phone है उनकी तरह आपको Google का जो boot animation है वह यहाँ पर देखने को मिल जाएगा आप लोग डेख सकते हो कितना ज़्यादा यह कमाल का लग रहा है जो boot animation है वह आप लोग कैसे set कर सकते हो आपको theme के अंदर ही जाना है और अंदर जाने के बाद आपको यह जो theme है वह यहाँ पर set कर लेनी है जैसे आप लोग इसको set करोगे आपको customize theme के अंदर जाना है boot animation के अंदर जाना है और यहाँ पर आपको pixel experience है इसको यहाँ पर set कर लेना है सो इस से बूट एनिमेसन है जो कि याँ पर इजीली सेट हो जाएगा आज की वीडियो में इतना ही तब तक लिए गुड़ बाई